वहीं मुख्यमंत्री चंपई सोरेन आज गिरिडीह आएंगे और यहां के लोगों को करोड़ों की सौगात भी देंगे। सीएम हवाई मार्ग से गिरिडीह आएंगे और यहां योगी टांड़ में डेयरी प्लांट का आधारशिला भी वो रखेंगे।
सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि अब
इसके बाद वो यहां से नगर भवन के कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे, जहां योजनाओं के शिलान्यास और उद्घाटन भी वो करते हुए नजर आएंगे। कार्यक्रम में केंद्रीय राज्य शिक्षा मंत्री अन्नपूर्णा देवी, jharkhand के मंत्री आलमगीर आलम, रामेश्वर उरांव, जबकि सत्यानंद भोक्ता, बादल पत्रलेख, तमाम तमाम बन्ना गुप्ता से लेकर मिथिलेश ठाकुर, तमाम वो बड़े नेता जो बड़े चेहरा हैं वो इस समारोह में शामिल हो सकते हैं। आपको बताते चले कि बसंत सोरेन और दीपिका भी बतौर अतिथि में शरीक होंगी। इसके अलावा गिरिडीह सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी भी इस यहाँ इस समारोह में शामिल होने वाले हैं। बाबूलाल मरांडी, विनोद कुमार सिंह और केदार हाजा से सम्मानित अतिथिगण इसमें शामिल होंगे। तमाम तैयारियां जो है वो लगभग पूरी हो चुकी है, बस सीएम के आने का इंतजार। तो कार्यक्रम में कई मंत्री और सांसद इसमें शामिल होंगे। ज्यादा बातचीत के लिए हमारे संवाददाता श्रीकांत हमारे साथ जुड़ चुके हैं। श्रीकांत, कहा जा रहा है कि बस थोड़ी देर में जो चंपई सोरेन है वो पहुंचने वाले हैं। तमाम तैयारियां कैसी है, आप वहां पर हैं और बड़ी बड़ी सौगात वो आम जनता को देने वाले हैं। किस तरीके से एक उत्साह का माहौल देखा जा रहा है, कैसी तस्वीर वहां से?
जी देखिए, सीएम चंपाई सोरेन अब से कुछ ही देर में बोड़ो हवाई अड्डा पहुंचेंगे। उसके बाद वो सीधा योगी टांड़ शिलान्यास स्थल पहुंचेंगे, जहां पर मेगा डेयरी प्लांट, जो मेधा का मेगा डेयरी प्लांट है, उसका शिलान्यास होगा। उसके बाद वो सीधा नगर भवन पहुंचेंगे, जहां पर करोड़ों की योजनाओं का वो शिलान्यास करेंगे। इसके बाद वो सीधे नया परिसदन भवन पहुंचेंगे, जहां पर वो बाकी अन्य अधिकारियों के साथ में मुलाकात करेंगे और आगे विकास योजनाओं को लेकर वो चर्चा करेंगे। निश्चित तौर से गिरिडीह वासियों के लिए आज बड़ा दिन है, अहम दिन है, जब गिरिडीह वासियों को विकास की एक बड़ी सौगात मिलने जा रही है, जहां पर मेधा डेयरी प्रोजेक्ट का शिलान्यास होना है।
जी
इसके साथ ही साथ पथ निर्माण विभाग, ग्रामीण सड़क कार्य विभाग और पेयजल एवं स्वच्छता विभाग समेत अन्य कई विभागों की विकास योजनाओं का वो शिलान्यास करेंगे। यानी कि हम कह सकते हैं कि कई सौ करोड़ की योजनाओं की सौगात वो गिरिडीह वासियों को देंगे। इसके बाद वो नगर भवन जाएंगे, नगर भवन में भी वो सरकारी कार्यक्रम में भाग लेंगे। इसके बाद वो पहुंचेंगे। तो कुल मिलाकर अगर आप देखें तो गिरिडीह वासियों के लिए आज एक महत्वपूर्ण दिन है, एक बेहद ही खास दिन।
बिल्कुल श्रीकांत, एक बड़ा दिन तो है। तमाम तैयारियां भी तस्वीरों में हमारे दर्शक देख रहे हैं कि लगभग तो पूरी तैयारियां हो चुकी है, बस सीएम का इंतजार है। थोड़ी देर में कहा जा रहा है कि वो वहां पर पहुंच जाएंगे, लेकिन सुरक्षा के चाक चौबंद किस तरीके से हैं श्रीकांत वहां पे, क्योंकि मुख्यमंत्री पहुंच रहे हैं?
देखिए, सुरक्षा व्यवस्था को लेकर अगर बा, बात करेंगे अगर आप, तो पूरे जिले भर में किलेबंद सुरक्षा व्यवस्था की गई है। खुद गिरिडीह जिले के एस पी दीपक कुमार शर्मा सारे मामलों की मॉनिटरिंग कर रहे हैं और चौक चौराहों समेत सारे कार्यक्रम स्थल पर जो है बेहतर सुरक्षा व्यवस्था के साथ साथ कई संख्या में सुरक्षा बल के जवानों को लगाया गया है, जहां पर कहीं से भी कोई चूक न रहे, इसे लेकर विशेष ध्यान दिया जा रहा है। खुद जिले के उपायुक्त जो है नमन प्रियेश लकड़ा और जिले के पुलिस कप्तान दीपक कुमार शर्मा सारे मामलों की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। चूंकि आज अहम दिन है जिले के लिए, तो कहीं से कोई व्यवस्था में कमी ना रह जाए, इसे लेकर भी प्रशासन पूरी तरीके से अलर्ट है।
चलिए, तमाम जानकारियों के लिए श्रीकांत बहुत बहुत शुक्रिया। आप देखना होगा कि मुख्यमंत्री गिरिडीह के सरजमी पर उतर रहे हैं और बड़ी बड़ी सौगात देते हुए वो आम जनता को नजर आएंगे।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News eleven Bharat, सच है तो दिखेगा।